मन्च पर विराजमान हमारे देश की विदेश मंत्री और देश की पहली विदेश मंत्री महिला विदेश मंत्री बेहन सुष्मा सुधाज जी जंदर भी के सी बिने सहस्तर बुद्दे जी और दुनिया के अनेग देशों से आये हुए सभी महानुभाव मैं आपका बहुत रदय से स्वागत करता हूँ भारत के प्रधान मंत्री के रूप में तो मैं स्वागत करता ही हूँ लेकिन कल अब जहां जाकर के आये हैं उस उत्तर प्रधेश से मैं लोकसभा का प्रधनेदी हूँ तो इसलिए भी मैं विशेश रुप से आपका आधर पुर्वक स्वागत करता हूँ हमारे देश में हिंदू परंपरा में एक मान्यता रही है कि जब कोई तिर्थियात्रा करके आता है अगर उसको आप नमस्कार करते हैं तो तिर्थियात्रा में जो पुन्य उसने कमाया है उसका कुछ हिस्सा नमस्कार करने के वाले को में मिलता है तो मेरे लिए खुशी है कि आप सब एक अनमोल सांस्कूतिक विरासत की तिर्थियात्रा करके आए है और आज आपके दर्शन का मुझे मुका मिला तो जो पुन्य आप कमा क्या लाए है उसका छोड़ा हिस्सा मुझे भी मिला है आप मुझे से ज़्यादा भागेशाली है क्योंकि मैं इस बार के कुम्ब में अब तक जान नहीं पाया हूँ आप होकर क्या आए है लेकिन मैं कल जाने वाला हूँ शाहिद ही कोई ऐसा कुम्ब होगा जब से मैं समझने लगा हूँ कि जहां मेरा जाने का सो भागे ना बना हो कल भी मैं जाऊंगा कुम्ब का मेला जब तक महां जाते नहीं है तब तक अंदाज नहीं आता है कि कितनी बड़ी विरासत है ये और हजानों वर्ष से निश्चिड डे टाइम के अनुसार टाइम टेबल के अनुसार ये चल रही है कोई इनिविटेशन कार्ड नहीं होता है न कोई गेस्ट होता है न कोई होस्ट होता है फिर भी मागंगा के चर्णों में और जहां भी कुम्ब होता है वहां सारे देश के और दुनिया के तिर्थियात्री वहां पहुंचते है ये असामान्य चीज है कि किसी भी प्रकार की कागर, चिछी, पत्र के बिना हजानों साल से लोग यहां पहुंचते हैं और आप जिस कुम्ब को देखकर के बड़े प्रभावित हुए है आपके मन को वो छू गया है लेकिन ये भी आपको पता हो कि पुर्ण कुम्ब नहीं है अर्द कुम्ब की अगर ये ताकत है तो जब पुर्ण कुम्ब होगा वो कैसा होता होगा जिसका आप अनुमान लगा सकते हैं सांस्कृतिक रूप से भारत में एकता को बहुत बड़ा बल दिया गया है ये समागम अब एक प्रकार से spiritual inspiration के लिए तो है ही है लेकिन ये social reformation का movement का हिस्सा है एक प्रकार से ये उस जमाने की पंचायत है उस जमाने की जो भी democratic frame होगा क्योंकि समाज जीवन में काम करने वाले spiritual leaders हो, social leaders हो academicians हो वे तीन साल तक अपने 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 एक शेत्र में ब्रह्मन करते थे लोगों से मिलते थे, समबाद करते थे और तीन साल में एक बार छोटा कुम्भ होता था वहाँ सब अपने बैठ करके 40-45 दिन तक विचार भी मर्श करते थे, हिंदुस्तान के किस कौने में क्या चल रहा है और उसमेंसे कोई-कोई बात ताय करते थे और बारा साल में एक बार बारा साल के पीरिड का पुरा रिव्यू करके बारा साल के बाद समाज को किस प्रकार के गाईड़न्स के जरुवत है समाज में कोंसे बनलाव के जरुवत है एक प्रकार से Perfect Democratic System था कि नीचे से उपर information जाती थी और socio-political, religious leaders, including kings राजा महराजा भी उसमें रहते थे और इस विचार विमर्स में से आगे का 12 साल का road map तै होता था और हर 3 साल पर उसका review होता था यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है जो दुनिया के सामने कभी आई नहीं आपने इस बार भी देखा होगा कि इस कुम्ब के मेले में भी कोईन कोई सटीक social message था सर्व सामान्य की भलाई के लिए message था और वहाँ पर आपने कोई बेद्वाव नहीं देखा होगा हर कोई गंगा का अधिकारी है गंगा में डुपती लगाता है अपनी आस्था के अनुसार अपना क्रिया कलाब करता है भारत टूरिजम का एक डेस्टिनेशन इसलिए बनने जा रहा है क्योंकि विश्वा एक शांति की तलाश में है व्यक्ति के जीवन की आपाधापी से भी वो कुछपल अपने लिए अपने इटर्नल के लिए बिताना चाहता है धान, वैभव, सम्रुद्धी, बढ़िया, होटल ये सारी चीजें उसको प्रभावित तो करती है प्रेरित नहीं करती है उसको इंप्रेशिव वर्ल्ड से वो उप चुका है वो इंस्पाइरिंग वर्ल्ड की खोज में है और आपने कुम्भ में अनुभव किया होगा कि भावतिक संपदा की कमी के बावजुद भी एक अंतर मन के आनन को कैसे खोजा जा सकता है संजोया जा सकता है और उसे जीवन की रह बनाई जा सकती है वो आपने भली भावति अपने आखों से देखा होगा और मुझे भी स्वास है कि जब आपने अपने देश से बलोटो गे तो भावति भावति के लोग आपसे पूछेंगे क्या के था क्या क्या एक नदी के अंदर डुपकी लगाने के लिए आप इतना खर्चा करकर के चलेगे वहाँ कई लोगों का सिर होता है वह इसमें क्या है लेकिन जब आप वहाँ का द्रश्य देखोंगे और मेक्सिप अरेजमेंट भारत की और गिनाइजिंग केपसिटी का लेवल क्या है यह अपने आप में अपने अनुफ़क किया होगा मुझे पताया गया कि डेली बहाँ हजारों की तादाद में मिसिंग परसन या मिसिंग चाइल की इन्फरमेशन सेंटर पर आती है क्योंकि इतने करोड़ों लोग होते है तो कभी एकाद बच्चा हाथ से शूड़ जाता है कोई बुजूर रह जाता है फिर इतने मेले में पता नहीं चालता है बहाँ इतना परफेक्ट मेकानिजम है कि घंटे दो घंटे में वो मिसिंग की कंप्लेन आते ही उसको खोच करके उसके परिवार से मिला दिया जाता है कोई कलपना कर सकता है हर दिन गंगा के तरपर एक प्रकार से यूरोप का एक देश इखटा होता है डेली और सारी व्यवसाएं मेक्सिप अरेजमेंट में हो रही है याने जो मेनेजमेंट के स्टूड़न्स हैं उनिवर्सिटी है उनके लिए एक के स्टूड़ी कमिशे है कि इतनी बड़ी मात्रा में लोग अपना अपने तरीके से आये हैं अपनी आदतों को लेकर के आये हैं अपनी भाशा को लेकर के आये हैं लेकिन एक ऐसी व्यवस्ता जो सबको कैटर कर रही है सबको समाल पा रही है और सबकी आशा अपेक्षा को पूरी कर रही है यह अपने आप में मैनेजमेंट की दुनिया की एक बहुत बड़ी गटना है और विश्व का इस तर भ्ध्यान जाएगा और मैं भारत के विजेश मंतराले का पिश्रेश करके सुष्मा जी का रदे से भेनंदन करता हूँ कि जो कुम्ब का मेला याने एक ट्रांस इसको लगता था आँ आँ ठीक है लोग आते हैं जाते हैं लेकिन इसका एक स्वामाजी सवरूप होता है उसका एक मैनेजरियल एस्पेक होता है उसमें आधुनिकता होती है टक्रोलोजी होती है ववस्ता होती है और सरद्धा भी होती है सास्कुतिक चेतना भी होती है ये अदभूत मिलन का कारकम दुनिया के लोगों ने जबाज देखा है और भारत ने इस प्रकार का ये पहला प्रयास किया है आपने आकर के हमारे इस प्रयास को सफल बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है इसलिए आप भी अभिनंदन के अधिकारी हैं आपका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता है भारत में जिस प्रकार से भारत की जो सांस्कृति विरासत है ये विश्व को आकरसित करने का अभूत पुर्व सामर्थ है उसमें और हम इस पर प्रतिबद हैं कि इस प्रकार की योजनाओं के द्वारा हम दुनिया को भारत की समहान विरासत के साथ भी जोडना चाहते हैं और मुझे विश्वास है कि विश्व भारत की आधुरिक भारत की भी पहचान करेगा और अन्मोल विरासत से भी भारत से दुनिया परिचित होने के लिए प्रिहास करेगा आने वाले दिनों में हमारी यहां पार्लामिंट की इलेक्शन होने वाले हैं जैसा कुम्ब का मेला उसकी मेनेजमेंट मेक्सिप अरेजमेंट्स वहां का पुरा टेक्नोलोजी के द्वारा व्यवस्ताएं यह अपने आप में एक आकर्शन का केंद्र है वैसे ही more than 800 million लोग वोट करें निस्पक्षता से वोट करें उसका पूरा जो मेकनिजम है दुनिया का सबसे बड़ा यह चुनाव होता है और मेरे तो प्रयास रहेगा मैंने इलेक्षन कमिशन से भी कहा है कि विश्व का हर देश भारत का इलेक्षन टूरिजम के लिए निकले हिंदुस्तान के टूरिजम को देखे और सिर्फ वोटिंग के दिन नहीं कोई मार्च महिने में आए कोई मार्च के सेकंड विक में आए कोई मार्च के थर्ड विक में आए कोई अप्रिल में आए कोई मही में आए लगातार दुनिया के हर देश के दो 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 प्रतिनिदी हर हपते यहां हो हजारों की तातार में विश्व के लोग आए कि भारत में डेमोक्रेसी कितनी लोगों के रगों में है भारत में गाउं में बैठा हुआ व्यक्ति भी किस प्रकार से देश की चीजों की समझ रखता है किस प्रकार से देश के समद्ध में निर्ने करता है विश्व के लिए भारत का चुनाव अपने आप में अजूबा है अगर मेरे कुम्ब की जितनी बड़ी ताकत है जो मैनेजेरियल के अपसेट को प्रतसीर करता है तो मेरे देश के चुनाव की रचना, चुनाव का आयोजन, और इतना बड़ा डेमोक्रेटीक पार्टिसिपेशन विश्व में डेमोक्रेसी में विश्वास करने वाले लोगों के लिए भी ये प्रेणा देता है और डेमोक्रेसी से की और अभी जो नहीं पहुँच पाए हैं उनके लिए भी प्रेणा का कारण बन सकता है तो मैं चाहूंगा कि मेरे देश का इलेक्शन कमिशन इनिशेट करे हमारी विदेश मंत्रा ले उनको पुरी तरह से मदद करे और दुनिया भर की उनिवरसिटी दुनिया भर के स्टूडन्स दुनिया भर के डेमोक्रेट्स ये सारे लोग जो लोकतंतर में विश्वास करते हैं वो आने वाले दिनों में लोकतंतर का जो कुम होने वाला है उसे भी हाँ आए देखे और भारत के सामान ने मानवी का लोकतंतर के प्रति कमिट्मेंट जो है भारत के सामान ने मानवी का मानवी मुल्यों के प्रतिज़ कमिट्मेंट है उसको अपने आँखों से देखे और दुनिया के संदेज देखे कि भारत हम जो सोचते हैं जो सुनते हैं किसी की नजर से जो देखा है हमने अपनी नजर से एक दूसरा हिंदुस्तान देखा है, असली हिंदुस्तान देखा है, सामर्थवान हिंदु देखा है, हिंदुस्तान देखा है, और विश्व को कुछ देने का सामर्थ रखने वाला हिंदुस्तान देखा है, आपने जब अक्षय बुरिट देखा होगा, भारत के लोगों के लिए अक्षय बुर्ट एक स्रधा का कारण होगा लेकिन मान लिज़े उस स्रधा से आपको परिचे न भी हो तो आपको इतना तो पता चलेगा कि ये देश कितना प्रकृति प्रेमी है कि हजारों साल से एक ब्रक्ष के पती इतनी आस्था रहतने वाला जो समाज पैड और पउधे को में में भी परमात्मा देखता है अगर उस समाज को कोई समझे तो बिश्व को कभी क्लाइमेट चेंज और ग्लोगल वर्मिंग की समस्याई जेलनी नहीं पड़ती अगर इन बातों को हम पहले से समझे तो वो सिर्व एक ब्रुक्ष के दर्शन नहीं थे वो भारत के लोग साथ उसकी माइथोलोजी जानते हैं भारत के लोगों के लिए वो होगा लेकिन जो माइथोलोजी को नहीं जानते हैं उनके लिए ये सामरत है कि हम पौधे में भी परमात्मा देखते हैं और हम प्रकुती के प्रती इतने सहजीवन के अब्रस्त है सहजीवन के साथ साथ प्रकुती के प्रती अफार सद्धा रखने वाले लोग है जो मानवजात की बहुत आनिवारियता है आज प्रकुर्ति के साथ संगर्ष के कारण मानवजाच जो संकटों में फसी हुई है उससे निकलने का रास्ता भी इसी महान परमपराने दिया है जाहे अक्षे बुरेट का दर्सन हो नदी के प्रती सद्धा की बात हो अप्टू डेट मैनेजमेंट की बात हो किसी भी पहलू से देखें दुनिया के लिए एक केस्ट्रडी है उनिवर्सिटिज के लिए केस्ट्रडी है और भरत के प्रति आंकर्शन बढ़ाने के लिए भरत की महान परमपराय मानुजात के कल्यान का रास्ता दिखाने वाली परमपराय है इस दृष्टी से भी बड़ा महत पपुन है ऐसे महत पपुन अवसर पर आपका आना मेरे लिए भावती गर्व का विश्य है, आनन का विश्य है मैं फिर एक बार आप सब कर रुदे से स्वागत करता हूं और जितना भी समय आपका यहाँ बिताने का मोका मिलेगा आप जुरूर भारत को जानने समझने के लिए उस समय का उप्योग करेंगे और अपने देश में जा करके दुनिया को बताएंगे कि आपने जो सुना है उससे हिंदुस्तान कुछ और है हिंदुस्तान कुछ अधीक है आप जो हिंदुस्तान जानते हो पुरातन जानते हो यही हंदुस्तान है जो आने वाले दिनों में भी मानवजाद को दिशा देने का सामर्त रखता है आप सच्चे अर्थ में भारतिस महान परंपरा के एमबेसेडर बन करके वापिस लोटेंगे यही मेरी आपश्प को सुखकामना है बहुत बहुत धन्यवाद